Hello friends, good morning. Hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करूंगा DYDX token के बारे में, जो कि एक परपेचुअल Decentralized एक्सचेंज है, जो कि डेरिवेटिव्स में, मार्जिन ट्रेडिंग में, लेंडिंग बोरोइंग में और स्पॉट ट्रेडिंग का भी ऑप्शन देता है, जो कि एक ऑर्डर बुक, अ, कॉन्सेप्ट यूज़ करता है। स्वैप नहीं है, ये ऑर्डर बुक बेस्ड एक्सचेंज है। और जो DYDX, अ, का जो भी प्राइस चल रहा है वो nine dollar twenty three cent का है और मार्केट कैप जो है, current market cap around six hundred thirty eight million dollar का है। ये टोकन जो है काफ़ी, अ, कैश रिच है मैं बोलूँगा, क्योंकि रेवेन्यू अच्छा खासा कमा रही है ये कंपनी, ये प्रोटोकॉल रेवेन्यू जनरेटिंग है और बड़े-बड़े लोगों ने इसको बैक किया है। तो मैं बोलूँगा एक फैट प्रोटोकॉल है जहाँ पे काफ़ी बड़े लोग हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे पैराडाइम है, पॉलीचेन है और बहुत सारे लोग हैं। ब्रायन आर्मस्ट्रॉन्ग जो अभी सीईओ है और फॉर्मर जो फाउंडर थे, अ, कॉइनबेस के, फ्रेड, ये, अ, इनकी जो कंपनी वो पैराडाइम है। ये लोग ट्रूबिट में भी इन्वॉल्व है, उस पर मैं वीडियो बनाऊंगा। लेयर टू पे ये काम करता है, लेयर वन का भी ऑप्शन है। यूएस में I guess लोग लेयर वन यूज़ कर रहे हैं अभी, अ, तो लेयर टू स्टार्कवेयर टेक्नोलॉजी ये यूज़ करता है। अलग-अलग रोलअप्स है, जैसे जीके सिंक है जो कि जीके रोलअप, अ, यूज़ करता है, आर्बिट्रम जो है वो ऑप्टिमिज्म यूज़ करता है। तो वैसे ही स्टार्कवेयर जो है उसका अपना एक टेक्नोलॉजी है जिस जो स्केल करता है और ट्रांजैक्शन को फास्ट बनाता है, चीप बनाता है। यहाँ पे लो फीस है, नो गैस कॉस्ट है, किसी तरह का गैस कॉस्ट इन्वॉल्व नहीं है। बड़ी बात है, ये बहुत क्विक है, सिक्योर है, मतलब ये सारी चीज़ें हैं, फीचर्स इन्होंने बताया है। इस पर मैं बहुत ज़्यादा डिस्कशन नहीं करूँगा। मैं डिस्कशन करूँगा कि कंपनी जो है कितना रेवेन्यू जनरेट कर रही है, किस तरह का ग्रोथ दिखा रही है और क्या इसका वैल्यूएशन जो है वो आने वाले टाइम में हो सकता है। अगर हम बात करें वॉल्यूम की तो 1.3 बिलियन इनका रिपोर्टेड वॉल्यूम है इन लास्ट 24 आवर्स। अगर हम कॉइन मार्केट कैप पे वॉल्यूम देखते हैं, जो भी Decentralized exchanges हैं, अ, पूरा ये जो डेक्स बास्केट है उसमें ये 1.1 बिलियन दिखा रहा है। थोड़ा बहुत डेटा फीडिंग का इशू हो जाता है कई बार, जो, अ, प्राइस फीडिंग ऑरेकल होते हैं तो डिले होता है, तो that could be the reason. यहाँ पे 1.1 बिलियन है। यूनिस्वैप का जो वॉल्यूम है 24 आवर्स का वो है 1.5 बिलियन। ये we three है और we to है, मतलब ऑलमोस्ट 1.8 बिलियन का वॉल्यूम है और इसका 1.3 बिलियन है अगर मैं इसका डेटा उठाता हूँ तो। तो ऑलमोस्ट 40% के आसपास लेस है यूनिस्वैप से इसका वॉल्यूम। पैनकेक का वॉल्यूम जो है वो पैनकेक से ज़्यादा इसका वॉल्यूम है, आप देख सकते हो 1.1 है, इसका 990 मिलियन है। बट अगर हम पैनकेक की वैल्यूएशन को देखें तो पैनकेक जो है वो 3.1 बिलियन का है और ये 600 मिलियन के आसपास है, तो कहीं ना कहीं एक गैप जो है वो दिख रहा है। यूनिस्वैप का जो मार्केट कैप है वो ऑलमोस्ट 8 बिलियन है। अगर मैं 40% भी कम कर दूं, इवन 50% भी कम कर दूं, अ, वॉल्यूम के प्रपोर्शन में, तो 4 बिलियन के आसपास मार्केट कैप DYDX का भी होना चाहिए अगर आप प्योरली ये वाला मैट्रिक्स के साथ कंपेयर करते हो तो।
और अगर हम देखें ये ग्रोथ जो है इस प्रोजेक्ट का, यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो ये वॉल्यूम जो है स्टार्टिंग में बहुत कम होता था, एक लाख डॉलर के आसपास वॉल्यूम होता था, जो कि एकदम से आप देखते हो लगातार ये जो कर्व बना है, लगातार इसमें जो है वो ग्रोथ देखने को मिला है। दो बिलियन, ढाई बिलियन, तीन तीन बिलियन का जो है वो वॉल्यूम इसने अचीव किया है, डेली वॉल्यूम। तो ग्रोथ जो है आप देख सकते हो। अगर मैं देखूँ अकाउंट कितने लोगों ने यूज़ किया है, मतलब एक्सचेंज अकाउंट क्रिएट किया है, तो ये भी ग्रोथ बहुत ज़बरदस्त है। आप ये देख सकते हो, ये फेब्रुवरी का आ, से लेके जो यहाँ पे स्टार्ट हुआ था जब ट्रेडिंग अर्ली जैन फेब से, वहाँ से आप देख सकते हो अभी का जो है ऑलमोस्ट 48 यानी कि 50 फोल्ड जो है वो इंक्रीज़ हुए हैं यूज़र्स, और वॉल्यूम जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिला है। यानी कि ये एक ग्रोइंग प्रोटोकॉल है, यूसेज है, अच्छा खासा वॉल्यूम है। अगर हम बात करें रेवेन्यू की, तो रेवेन्यू में भी इसका ग्रोथ जो है वो काफ़ी अच्छा दिख रहा है। आप यहाँ पे देखोगे टोकन टर्मिनल पे बहुत अच्छा टूल है, आप इसको यूज़ कर सकते हो। मैंने ये टोटल रेवेन्यू वाला मैट्रिक्स खोला है जहाँ पे जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उनके रेवेन्यू आप देख सकते हो। रेवेन्यू के बेसिस पे अलग अलग रेशियोज़ हैं, जैसे कि प्राइस टू सेल्स रेशियो है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रेशियो है। तो नंबर one two three four five six, six number पे इसका जो है रेवेन्यू है। इन्होंने 180 डेज में 233 मिलियन का रेवेन्यू जनरेट किया है, 30 डेज में 40 मिलियन का रेवेन्यू जनरेट किया है। अगर हम प्योरली रेवेन्यू का मैट्रिक्स कंसिडरेशन में लें तो बहुत सारे जो प्रोटोकॉल्स हैं वो काफ़ी ओवर वैल्यूड दिखते हैं। आप देख सकते हैं एवेलांचे जिसका मार्केट कैप 30 बिलियन का है, फुल्ली डाइल्यूटेड 78 बिलियन का है, उसका रेवेन्यू DYDX से बेहद कम है। आप देख सकते हो 35 मिलियन इनका है और DYDX का जो है वो है 233 मिलियन, यानी ये काफ़ी गैप है। बट हम एक कंसिडरेशन एक ही मैट्रिक्स को नहीं रखते, बहुत सारी चीज़ें हैं, नेटवर्क इफेक्ट है, वीसी बैकिंग है, हाइप है और बहुत सारी चीज़ें हैं। बट हाँ, ये एक इंपॉर्टेंट रेशियो है रेवेन्यू, क्योंकि लॉन्ग टर्म में वही सर्वाइव प्रोटोकॉल करेगा जो जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन्वॉल्व होंगे। ज़्यादा से ज़्यादा लोग कब इन्वॉल्व होंगे? जब प्रोटोकॉल पैसा कमाए। और Decentralized प्रोटोकॉल्स में क्या है कि जो भी पैसा कमाता है प्रोटोकॉल, उसमें से बहुत ज़्यादा जो यूजर्स हैं उनको शेयर करता है, रेवेन्यू शेयरिंग होता है। ये एक बहुत बड़ा रीज़न है Decentralized एक्सचेंज और सेंट्रलाइज एक्सचेंज में। तो definitely as a in as an investor हम लोगों को ये वाला जो रेशियो है उस पर बहुत ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है गोइंग फॉरवर्ड। और जब ये बेयर मार्केट आएगा या किसी तरह का स्लो डाउन आएगा तो ये जो सारी चीज़ें वो काफ़ी मैटर करेंगी, चाहे पी रेशियो है, चाहे प्राइस टू सेल्स रेशियो है, रेवेन्यू है, ग्रोथ है कि किस कितना मतलब quarter on quarter, year on year किस तरह का ग्रोथ देखने को, कितने अकाउंट लोग क्रिएट कर रहे हैं, कितने यूजर्स इंक्रीज हो रहे हैं, रेवेन्यू ग्रो कर रहा है नहीं कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें स्लो डाउन जब होता है उस टाइम काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इनफैक्ट बुल रन में भी अगर आप इस तरह के मैट्रिक्स को देख के इन्वेस्ट करोगे तो फेलियर के चांसेस जो है वो बहुत कम है।
तो ये प्रोजेक्ट जो है रेवेन्यू जनरेश जनरेटिंग प्रोजेक्ट है। सुशी Swap से ज़्यादा रेवेन्यू है, आवे से ज़्यादा है, कॉम्प, कर्व, इन सबसे ज़्यादा रेवेन्यू DYDX जो है वो जनरेट कर रहे हैं। आप सिंगल अगर इस पर भी कंपेयर करो, आप आवे का भी market cap I don't know कितना है, I guess दो तीन बिलियन तो होना ही चाहिए। अगर हम आवे का मार्केट कैप देखते हैं तो आवे का मार्केट कैप चार बिलियन के आसपास है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे वैल्यूएशन मेरे को काफ़ी अपीलिंग लग रहा है। मतलब यहाँ पे देखो डाउनसाइड यहाँ से भी है। इसका जो सबसे नेगेटिव पॉइंट है वो ये है इसका फुल्ली डाइल्यूटेड मार्केट कैप और टोकन्स की सप्लाई, यानी कि छः पाँच छः परसेंट ही टोकन जो है वो सप्लाई में। इस पर भी मैं आऊँगा, इसके बारे में डिटेल आप लोगों के साथ अब डिस्कशन इस पर करूँगा कि टोकनॉमिक्स कैसा है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट रेशियो है। बट अगर हम बात करें ग्रोथ की तो आ, ये हाई ग्रोइंग प्रोटोकॉल है, इसमें बहुत अच्छा ग्रोथ दिखाया है, इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई शक नहीं है। यहाँ पे आप volume, revenue, accounts, open interest सब कुछ जो है वो इंक्रीमेंट में आपको देखने को मिलेगा। ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर दूंगा। बात करते हैं कि वैल्यूएशन जो है अब आने वाले टाइम में टोकन की वेस्टिंग कैसी होगी और उसके बेसिस पे हम क्या कॉल ले सकते हैं। तो ये है टोकन का एलोकेशन। इनका टोटल जो टोकन है DYDX का एक बिलियन का है, जो अगले पाँच साल में सर्कुलेशन में आएगा। यानी कि अगर हम एक इजी मैथ करें, एवरेज मैथ करें, तो बीस परसेंट का एनुअल इन्फ्लेशन है for the next five years. यानी कि सौ में एक बिलियन में यानी कि दो सौ मिलियन हर साल टोकन आना चाहिए। एक सिंपल मैथ, बिल्कुल इजी मैथ। तो सितंबर में इसकी ट्रेडिंग शुरू हुई है, अगस्त एंड सितंबर में, तो अगले सितंबर तक जो है वो 200 मिलियन टोकन आना चाहिए इस मैथ से। बट इससे थोड़ा कम आ रहा है, क्योंकि इसलिए कम आ रहा है कि जो 50 परसेंट जो एलोकेशन है, जो शुरू का 50 परसेंट है, वो कम्युनिटी को जाता है। अलग अलग तरीके की उसमें उस इंसेंटिव्स है, जैसे Liquidity माइनिंग है, ट्रेडिंग फीस है, ट्रेडिंग रिवॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है। अगर आप इस एक्सचेंज पर ट्रेड करते तो आपको रिवॉर्ड मिलता है। प्लस स्टेकिंग है, अगर आप DYDX को स्टेक करते हो तो I think तीस चालीस परसेंट का एपीआर है। आप यूएसडीसी को स्टेक करते हो तो पंद्रह बीस परसेंट का एपीआर है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये यहाँ पे देख सकते हो, fifty percent to the community as follows. यहाँ पे DYDX जो ट्रेड करेगा, trading milestone, retroactive mining rewards, formula reward, कम मतलब USDC staking, DYDS staking, तो ये सारी चीज़ें में चीज़ों में 500 मिलियन आना है। और जो 500 मिलियन है वो अलग अलग investors, seed investors, founding members, जो भी हैं वो लोग जो बड़े बड़े बैकर्स हैं वो लोग हैं, लेकिन उनका जो वेस्टिंग है वो थोड़ा लेट आएगा। आप देख सकते हो ये जो इन्वेस्टर्स का जो अनलॉकिंग है वो 18 महीने, 19 महीने, 25 महीने ऐसे है। 30 percent of DYDX holding में अनलॉक आफ्टर 18। तो इसको मैंने जो कैलकुलेशन किया है, मैंने थोड़ा इस पर दिमाग चलाया है, तो मेरे को जो एवरेज निकल के आ रहा है वो आ रहा है कि मोटा मोटा दस परसेंट के आसपास, मतलब फिफ्टी परसेंट लेस आएगा इन नेक्स्ट वन ईयर, यानी कि 200 मिलियन की जगह सितंबर तक मेरे को लग रहा है 130 135 मिलियन टोकन आएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि वेस्टिंग है, बट नेक्स्ट 12 से 18 महीने तक एक मतलब ठीक ठाक है, उसके बाद थोड़ा सा वेस्टिंग जो है वो इंक्रीज हो गया, यानी कि अभी भी हमारे पास 6-8 महीने 10 महीने है जहाँ पे सप्लाई तो आएगी, बट अगर हम कंपेयर करें कि आने वाले टाइम में जो आना है ह्यूज सप्लाई, उसके, अ, कंपैरिजन में सप्लाई कम आएगी। तो लेट्स से हम सितंबर तक की बात करते हैं, जो मेरे को भी लग रहा है कि ये बुल रन बहुत ज़्यादा तो मेरे ख्याल से अप्रैल मई जून उसके बाद तो मतलब मुश्किल ही लग रहा है मेरे को कि मार्केट मतलब सस्टेन कर पाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर वैल्यूएशन 4-5 ट्रिलियन चला जाता है तो सस्टेन भी करना मुश्किल है। तो हम 6-8 महीने की अगर प्लानिंग करके चलते हैं तो फुल्ली डाइल्यूटेड अगले सितंबर तक मतलब 8-10 महीने तक मेरे को 1.3 बिलियन दिखता है मार्केट कैप। अगर मैं यूनिस्वैप के साथ कंपेयर करूँ तो यहाँ पे 8 बिलियन है। इनफैक्ट अगर सुशी के साथ कंपेयर करूँ, सुशी से ज़्यादा रेवेन्यू है, ज़्यादा वॉल्यूम है DYDX का, तो यहाँ पे सुशी का जो है वो 1.7 बिलियन का, अ, मार्केट कैप है वर्सेस आप 634 मिलियन। अगर आप सितंबर तक के भी फुली डाइल्यूटेड लगाते तो 1.3, यानी कि फिर भी कहीं ना कहीं एक रूम है, अ, ग्रोथ का। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोग के साथ शेयर करना मैं चाहूँगा। एक आर्टिकल मैं पढ़ रहा था कल, उसमें इन्होंने पैसे उठाए हैं, अ, जून में, जो इनका राउंड हुआ था, जहाँ पे, अ, स्टा-, फंड, फंडिंग राउंड हुआ था, जहाँ पे बड़े-बड़े बैकर्स ने इन्वेस्ट किया था, तो 215 मिलियन डॉलर का वैल्यूएशन पे इन्होंने, अ, फंड रेज किया था। और उस टाइम जो वॉल्यूम हुआ करता था वो 25 मिलियन डॉलर पर डे का वॉल्यूम था। आज जो वॉल्यूम है वो 40 गुना से ज़्यादा इंक्रीज हो गया है। मैं अगर उस पॉइंट ऑफ व्यू से मतलब कंपेयर करूं उस पॉइंट के साथ, तो 50 टाइम्स जो है ज़्यादा वैल्यूएशन होना चाहिए, अ, उस, अ, पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी कि 215 का 8 से 10 बिलियन डॉलर का वैल्यूएशन होना चाहिए, जो कि आप देख भी सकते हो फुल्ली डाइल्यूटेड 9.2 बिलियन है, but this is fully diluted, अगले 5 साल की बात हो रही है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है जब भी आप इस टोकन में इन्वेस्ट करते हो, तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है कितना वेस्ट हो रहा है टोकन। बट स्टिल इन सारी चीज़ों को भी अगर मैं कंसिडरेशन में रखता हूँ, इवन 9 बिलियन का भी मैं अगर रखता हूँ, तो यूनी का मार्केट कैप मेरे ख्याल से फिर भी ज़्यादा है, इसके फुल्ली डाइल्यूटेड, अ, से भी ज़्यादा है यूनिस्वैप का मार्केट कैप। यहाँ पे आप देख सकते हो एट, हाँ ऑलमोस्ट मतलब एट पार है, बराबर ही है, लेकिन फिर भी ये बात हो रही है अगले 5 साल की, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखो। और जो, अ, इन्वेस्टर्स हैं इसमें काफ़ी बड़े-बड़े हैं और रेवेन्यू जो है वो कंपनी जो है वो जनरेट कर रही है ये प्रोटोकॉल, तो एक फंडामेंटल प्ले हो सकता है अगर किसी तरीके का इसमें डिप आता है। इसका जो ऑल टाइम लो है वो सेवन डॉलर के आसपास है। मैंने थोड़ा सा इसमें बाई किया, बिल्कुल ज़रा सा, साढ़े नौ डॉलर के आसपास, और देख रहा हूँ कि just for the tracking purpose की कैसा रहता है। बाकी ये प्रो, प्रोजेक्ट जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इसको आप स्टेक भी कर सकते हो, गवर्नेंस भी है। अब टोकन की यूटिलिटी कितनी है उस पर भी मेरे को डीपली स्टडी करना है, बट हाँ स्टेकिंग है, Liquidity माइनिंग है और गवर्नेंस है, ये तीन तरह की अभी यूटिलिटी इन्होंने क्रिएट करी है DYDX ने। तो ये सारी चीज़ें हैं। ये इसका यूआई है, आप देख सकते हो। यहाँ पे आप जाके ट्रेड कर सकते हो और, और कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है I guess. ये आपको ये जो है डिस्क्रिप्शन में मैं ऐड कर दूंगा, आप लोग देख सकते हैं कि किस तरीके का एलोकेशन जो है वो आ रहा है। और ये है वॉल्यूम, तो वॉल्यूम में अभी भी ये दो नंबर का डेक्स है, लेकिन अगर मार्केट कैप की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा गैप है यूनिस्वैप और, और अपना DYDX में। इनफैक्ट अगर आप परपेचुअल के साथ भी अगर इसको कंपेयर करते हो जस्ट ऑन वॉल्यूम, अगर मैं परपेचुअल की बात करूं पर्प, तो इसका मार्केट कैप ऑलमोस्ट इसके बराबर है, बट वॉल्यूम इसका 50 टू 80 मिलियन का है डेली वॉल्यूम, और रेवेन्यू भी जो है वो काफ़ी कम है in comparison with DYDX। आप यहाँ देख सकते हो रेवेन्यू भी काफ़ी कम है, 16 मिलियन का 180 दिन का है और उसका 240 मिलियन के आसपास है। 30 डेज़ का 2.33 मिलियन है, और अगर हम बात करें DYDX का तो 20 गुना ज़्यादा है, लेकिन मार्केट कैप ऑलमोस्ट बराबर है। आप देख सकते हो 600 मिलियन 600 मिलियन। तो रूम मेरे को यहाँ पे दिख रहा है, तभी आ, मैंने इसको थोड़ा सा सीरियसली लेना शुरू किया है। हालांकि डाउनसाइड अभी भी है, अगर मार्केट में किसी तरह का शेकआउट आता है तो हो सकता है दोबारा रीटेस्ट करने जाए अपने लोगों को सेवन डॉलर सिक्स डॉलर, तो वो भी एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। तो इन चीज़ों को आप बिल्कुल ध्यान में रखें और ये टूल आप यूज़ कर सकते हो। प्राइस टू सेल्स रेशियो भी काफ़ी अच्छा रेशियो है, इंपॉर्टेंट है। इसमें जो भी आपका फुल्ली डाइल्यूटेड मार्केट कैप होता है उसको डिवाइड आप करते हो एनुअलाइज रेवेन्यू के साथ, तो जितना ज़्यादा कम है उतना ज़्यादा अंडर वैल्यूड है प्रोजेक्ट। बट आप किसी भी एक रेशियो पे डिसीजन नहीं ले सकते, it should be combination, मतलब प्राइस टू सेल्स रेशियो ज़रूरी है, फिर प्रोजेक्ट कितना मतलब उसके अंदर आ, कितना कैश रिच है, मतलब रनवे कितना है, सेंसरशिप रेजिस्टेंस है या नहीं, यानी कि लॉन्ग टर्म में सर्व कितना सिक्योर प्लेटफॉर्म है उसका, सिक्योरिटी कैसी। अब देखो पैनकेक है, चाहे आपका ट्रेडर जो है, चाहे और भी अलग अलग जो लेयर वन पे आ रहे हैं वो सब है, लेकिन कितना सर्वाइव करेंगे इस पर मेरे को डाउट है। लेकिन अगर इथीरियम बेस्ड कोई एप्लीकेशन है तो वो एक लॉन्ग टर्म जो सर्वाइवल है उसका हमेशा मतलब परसेंटेज ज़्यादा रहेगा। इसीलिए देखो यहाँ पर ट्रेडर जो को भी आप देख सकते हो, इसने भी ठीक ठाक रेवेन्यू कमाया है। पीएस रेशियो बहुत कम है, आप देख सकते हो इसका। हम अगर एनुअलाइज्ड जो रेवेन्यू है जो फुली डाइल्यूटेड मार्केट कैप से आप करते हो तो काफ़ी सस्ता दिखता है, मतलब बहुत ज़बरदस्त है। इनफैक्ट सुशी Swap, मैं भी पीछे भी अपने कुछ क्लोज फ्रेंड्स के साथ मेरी डिस्कशन हो रही थी, तो सुशी Swap तो मतलब पाँच छः डॉलर पे मतलब स्क्रीमिंग बाई बाई था, मतलब चीख चीख के कह रहा था कि आप बाई कर सकते हो, क्योंकि इसका भी रेशियो काफ़ी शानदार है। तो आपको खाली एक रेशियो पे डिसीजन नहीं लेना है, ये सारे रेशियो बहुत ज़रूरी है, बट आपको और भी चीज़ों को देखना है कि टेक्नोलॉजी कैसी है, फंडिंग कितना है, बैकर्स कैसे है, कम्युनिटी कितनी है, लॉन्जेविटी कितनी है। तो ये सारी चीज़ों को आप देखो, फंडामेंटल रिसर्च करो। और I think आज के लिए बस इतना ही। तो मेरा जो कहीं ना कहीं एक फेयर वैल्यूएशन निकल के आता है DYDX का, वो है मोटा-मोटा 3 बिलियन टू 5 बिलियन, यानी कि अगर मैं सितंबर तक का भी फुली डाइल्यूटेड लेता हूँ तो वन पॉइंट यानी कि थ्री एक्स का कहीं ना कहीं पोटेंशियल इसमें है, यानी कि तीस पैंतीस डॉलर ये जा सकता है। That is my fair target, reasonable target I would say. Thank you very much for watching, have a great day.